गुड मॉर्णिग शिड्रेंग वेलकम टू माई एन्वी क्लासेश आज मैं आपको अपने इस वीडियो में हिंदी पाठ का एक चैप्टर है चिठी के अक्छर आज मैं आपको इस पाठ का प्रशुतर बताने वाली हूँ मौकिक प्रशुतर लगू प्रशुतर और देग प्रशुतर तो उससे पहले मैं आप सभी बच्चों से रिक्वेश्ट करना चाहती हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि उससे क्या होगा कि आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा और आप इस वीडियो के देखने के बाद लैग भी करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेर भी करें ताकि उनको भी उनकी स्टडिज में हेल्प करें तो सब्सक्राइब करना ना भूले नोटिफिकेशन पाने के लिए तो चलिए सुरुआत करते हैं पाट सोला चिठी के अ लेखक उनके अगबार के लिए क्या भेजा करते थे लेखक उनके अगबार के लिए कविता और कहानी भेजा करते थे प्रश्न गौ लेखक संपादक महोदे से कब मिले लेखक को जब किसी साधी में जाना पड़ा तब वे महीपाल सिंग से मिले प्रश्ण गो लेखक क्या देकर आश्चर चकित रह गए? उत्तर है लेखक महीपार सिंग का दाया हाथ कंधे तक कटा हुआ देकर आश्चर चकित रह गए? प्रश्ण अंगो संपातक महोदय ने अपना दाहिना हाथ कैसे खोया? उत्तरिस्पकर है एक दिन जब संपातक महोदय सत्रू को अपनी गोलियों का निशाना बना रहे थे तभी उनके पास में ही एक बम फटा और उनका दाहिना हाथ कंधे तक उड़ गया प्रश्ण चो संपातक महोदय की सुन्दर लिखाई का श्रे किसे जाता है? अब मैं आपको इस पार्ट का उचित विकल पर सही का चिन्न लगाईए बताऊंगी प्रश्ण को संपादक का काम है उत्तर इस प्रकर है सूचनाओ को छाटकर उन्हें प्रकाशन योग्य बनाना प्रश्ण को अकबार में चपे लेक को लिखने वाले कहलाते हैं तो उत्तर है लेखक प्रश्नकौ सरकार ने महिपाल को सेवा मुक्त क्यों कर दिया उत्तर है उनका दाहिना हाथ कंधे तक उड़ गया था तो इसलिए उन्हें सेवा मुक्त कर दिया गया अब मैं आपको इस पार्ट का लगू उत्तर ये प्रश्न बताने वाली हूँ उसका उत्तर बताने वाली हूँ तो प्रश्ण को है सुन्दर लेख के लिए क्या सावधानी बरतनी चाहिए उत्तर है सुन्दर लेख के लिए हमें कठीन परिश्रम करते रहना चाहिए प्रश्ण को लेखक संपादक की किस विशेष्टा से प्रभावित हुए लेखक संपादक की सुन्दर लिखावट से प्रभावित हुए प्रश्ण को संपादक महोदय ने दोनों हाथों के गुन बताते हुए क्या कहा उत्तर है संपादक महोदय ने कहा दाएं बाएं में कुछ फर्क नहीं होता जो गुन दाएं हाथ में होता है वही गुन बाएं हाथ में भी होता है यह तो व्यक्ति पर निर्भर करता है कि वह किस हाथ से काम करता है प्रश्न गोव, सेवा मुक्तो होकर संपादक महोदय ने क्या निर्णे लिया उत्तर है, सेवा मुक्तो होकर महोदय ने कहा कि वह पहले पढ़ेंगे लिखेंगे और फिर बाद में एक अकभार निकालेंगे प्रश्न अंगो संपादक महोदय ने अपने अभ्यास के क्या प्रमान प्रस्तुत कियें तो उत्तरिस्पकर है संपादक महोदय अपनी अलमारी से 4-5 साल तक अभ्यास के रूप में लिखी हुई अपनी रचनाएं दिखाई जो टेड़े मेड़े दूर दूर और अलग अलग और फिर सुन्दर सुन्दर अक्षर में लिखे हुए थे अब इसका दिख उत्तरी प्रश्ण प्रश्ण को पाठ के संदर्भ में रसरी रावत जात ते सिल पर परत निसान का आशय इसपष्ट किजिए तो उत्तर इस प्रकार है इस पंक्ती का आशय है कि जिस प्रकार कुए से पानी खीचने के लिए बरतन से बांधी हुई रसी कुए की किनारे पर रखे हुए पत्थर से बार बार रगण खाने से पत्थर पर भी निसान बन जाते हैं ठीक इसी प्रकार बार-बार अभ्यास करने से मंद बुद्धी व्यक्ती भी कई नई बाते सीख कर उनका जानकार हो जाता है। प्रेश्नक्खो सापताहिक अकबार की क्या-क्या फिसेस्ताएं थी। उत्तर है महिपाल सिंग द्वारा छापे गए सापताहिक अकबार में गाओं की बाते, साथ दिनों के समाचार तथा किसानों के लिए जानकारी की बहुत सी बाते छपती थी। प्रेश्नक्खो लेखक का नाम सुनते ही महिपाल सिंग की क्या प्रतिक्रिया हुई। लेखक का नाम सुनते ही महिपाल सिंग एकाएक उछल पड़े और उन्होंने तेजी से आगे बढ़कर लेखक को हिरिदय से लगा लिया। प्रेश्न गो जीवन में क्या हो सकता है कोई कुछ नहीं जानता। इस कथन के अधार पर बताईए कि महिपाल सिंग के जीवन में कौन सी अन्होनी घटना घटी। उत्तर इस प्रकार है महिपाल सिंग 40 वर्स की उम्र तक फौज में थे। वे निशाना मारने में बड़े तेज थे। उन्हें एक मोर्चे पर जाना पड़ा। एक दिन जब सत्रू को अपनी गोलियों का निशाना बना रहे थे तभी पास में ही एक बंफटा और उनका दहिना हाथ कंदे तक उड़ गया। इसलिए कहा गया है कि जीवन में कब क्या हो जाए कोई कुछ नहीं जानता। प्रश्न अंगो विकलांग हो जाने से निराश नहीं होना चाहिए। पाठ के आधार पर अपने विचार लिखिए। उत्तर है विकलांग हो जाने से निराश नहीं होना चाहिए। क्योंकि विकलांग व्यक्ति भी वह सब कुछ कर सकता है जो एक साध्रन व्यक्ति कर सकता ह आसा करती हूँ बच्चों आपको ये चैनल जो है आपके स्टेडिस में हेल्प किया होगा तो मेरा आपसे आगरा है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरा हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए और मेरे इस वीडियो को लाइक भी करें अगर अ नेक्ष्ट वीडियो के लिए तो देखते रहे मेरे चैनल को और सब्सक्राइब करें थैंक यू बाबाई